को यह बताया था कि जैसे बारा को थी यह वह व दिन हमारे जो जो सोलर स्टम में उसके अंदर विद्यमान तो वह राशी यह जुदि hij had हम जैसे बाहर जो भी हम तारे देखते हैं उसमें हमारे पुराने जो बजुर्ग थे उन्होंने क्या था विप कि उसमें आपस में equal distance पे एंगुलर equal distance पे 27 मों उन्होंने पहचाने और उनके नाम दिए तो उनको नक्षत्र कह देते हैं अब वो नक्षत्र की वाइट कलर के पीछे जैसे कोई चीज आगे देखोगे कोई डार कलर की चीज देखोगे तो आपको clear नजर आएगा तो background में जो चीज है वो उसके उसका पता लगता है कि यह कहां पे है चीज अब उसमें यह यह आके ग्रह होंगे तो उसके पीछे जो pattern बन रहा होगा जिस pattern म वो विद्धमान होगा तो उसकी position पता लगएगी planets की क्योंकि वैसे आप देखोगे खुद ही देखोगे कि उन्हें पुराने हमारे जो थे बजोर गुंदों ने कैसे देखा होगा रिशी मुनियोंने की ग्रह इस ताइम कौन सी राशी में है आप लोग पूछ भी रहते प कौन से नक्षत्र के आसपास है तो उससे ग्रह है kर यहां पर यह उपर यह क् पॉद्नेंश वह बहुत ज्ञादा बहुत जैसे टर 50 में इब वह तो आपको पता कि राशियां भी उसी 360 डिग्री में उसके बियॉंड जो है नक्षत्र है वो भी 360 डिग्री में तो आपको वही राशी जो 30 डिग्री की राशी उसी राशी के अंदर आपको नक्षत्र भी दिख जाएंगे जैसा कि अभी आप यह सरकल में देख रहे हो जो जो इसमें और ब्लूब का इसमें स्वामी तो नहीं बोल सकते लेकिन यह एक शिच्म आता है उस में जो भी हमारा चंद्रमा जिस नक्षत्र में होता है वो दशा वहां से प्रारंब होती है तो दशा कौन से ग्रह की दशा से अरंब होगी और कैसे करम में चलेगी वो जो ब्लू वाले हैं वो पैटरन दे रहे हैं यदि अश्वनी नक्षत्र पहला नक्षत्र है तो यदि उसमें चंद्रमा होगा तो केत्व की दशा अरंब होगी यदि भरनी है तो शुकर की आरंब होगी कृतिका है तो सूर्य की होगी प्रोईनी है तो चंद्रमा की होगी मरिक्षिरा है तो मंगल की होगी आद्रा है तो फाहू की बुर्णरवसू थो पती योगी पुश्य है तो शनी की होगी अशनेशा है तो बुद्ध की योगी इस तरह से होता है तो 13 डिकरी 20 मिनट त्वीस चालीस मिनट ओगए दीज डिकरी में से बचा कितना तीन डिकरी 20 मिनट तो तीन डिकरी 20 मिनट का एक चुछाई हो गए तो इससे दो नक्षद्र तो हो गए एक चुथाई नक्षत्रस ऐसे होते हैं है वैसे नक्षत्र के आगए हम QUEST कर सकते हैं वीजिन कर लेते हैं तो एक में हम चार दिवीजन करें तो तीन डिईगरी 20 मिन Tout है तो हमारे आपको तक कि 27 नक्षत्र होते हैं तो 27 गुणा 4 27 multiply by 4 करेंगे तो 108 की संख्या हैगी अब यह 108 की संख्या आप सब ने कई बार सुनी होगी कि 108 माला करते है 108 मंत्र करते है 108 की बड़ी पवित्र जो है संख्या है वहीं वहीं संख्या यहां से आ है कि नक्षत्र गया यदि 27 नक्षत्र को चार बराबर हिस्सों में हम बांटेंगे तो एक-सो-हाथ बन जाते हैं और एक तो एक हिस्से को हम चरन भी बोल देते हैं पद भी बोल देते हैं इसका मतलए यह हो गया कि एक नक्षात्तर में चार पद होते हैं या चार चरन होते हैं और एक राशी में सवाद हो गए तो दो 2.25 इंटू कितना फोर थीक है तो कितना हो गया नौ दो दो पॉइंट क्योंकि सवाद हो गए सवादो मतलब 2.25 इंटू फोर क्योंकि सवादो नक्षात्र होते हैं एक नक्षात्र में चार चरन होते हैं तो एक एक राशी में नौ ठों चरन हो गए यह नौ पधा गए तो इस तरह से दो नक्षात्र पूरी आ गए और एक तीश्रे नक्षात्र का एक पध्धा गया इस तरह से राशियों में आते हैं नक्षात्र पैले हुएं अब पहले तो नक्षत्र यदि हम नक्षत्रों के अब नाम याद करने बढ़ेंगे आपको 27 नक्षत्रों के याद, जैसे राशीओं के याद किये थे, उसी तरह थे रक्षत्रों के नाम बता देता हूं मैं आपको, सबसे पहले हम, पहली राशी कौन सीती, मेश, टीक है, तो मेश राश सबसे पहला लम क्रिटिक है उसका एक चरण जो आ जाएगा अपतेरिक व पुंत दीचति वबत्क Brew तो जो व्रश वर राशी है न टीन चरण अगली दूप व्रशत राशी में तो एक चीज और देखेंगे कि नक्षत्र जैसे नौ नौ चरन होते हैं तो आप यह देखेंगी दस इनका पैटर्न वही है रहे एक राशी में वह तीन डिग्री बीस मिनट छे है तैक है नक्षत्र कोई भी ओ अब जैसे कि अश्वनी गद अभी तक हो गया उसके बाद धिशन करति अगली शुरू हो गई आगली राशी व्रशवराशी उसमें फिर जीरो से दूसरा चरन करिटी का उसके तीन चरण तक जो है उसरा चरण से आगे दस मिनिट तक रोहीनी चला क्योंकि चार चर्ण उसके आगए अब कितने 23-23 के बाद दो चरन बचे हमारे दो चरन जो है म्रिग ज़रा के दो आप रुष ज्वर्प में डोंधने नक्षथ आ वह आ गया मिथुन राशी में अब मिथुन राशी में 46 तक म्रिक्षिरा हो गया जीरो डिग्री से छे चालिस तक म्रिक्षिरा हो गया उसके बाद आ गया आरदरा नक्षत्तर चे चालिस से लेके 20 डिग्री तक अर्द्रा हो गया अब उसके वाद अब तीन चरन बचे इस राशी के मित्वन के तो उसमें आ गया पुनरवसू पुनरवसू के तीन चरन खतम हुए तीस डिगरी तक आपके मित्वन राशी के दवीच से लेके तीस डिगरी तक जो है तीन चरन आ गया पुनरवसू के तीस के दिआ आगे राशी शुरू होगई कर्क तरक राशी का जो है पुनरवस्व का आखरी चरण जो है पुनरवस्वाष सुरू है 10 दिग्री 20 से लेके 16 दिघ्री 40 मिनिट तक पुष नक्षत्र हो गया उसके बाद आगया अशलेशा अशलेशा नक्षत्र जो ऐस्रोढन दिग्री 40 मिनिट शुरू हुआ आपका करक रज्री में और 30 डिग्री पे खत्म हो गया है अब आप देखेंगे कि तिरीप यहां पर एक सो वीज दिग्रीया इम कवर गए चार राशिया ठीक है और न्हolब कवर कर गए कि अब इनमेन आपने देखा 새था तो एक तिहाई नकशत्र चले गए एक तिहाई राषिया आं गई तो यहां पर जाके राषी हाँ ऑग और आपकी नकशत्र भी खत्म होगय जीरो डिग्री आगी अगली अगला नक्षत्र शुरू होगा और अगली राशी ओगी जीरो से शुरू होगी तो यह क्या हो गया एक जॉइंट बन गया मतलब यहां डिसकॉंटीनू हो गया इससे पहले आप देख रहे थे कि जहां राशी खतम हो रही थी तो नक्षत्र चल वही पहला — ऐसा नहीं था कि कोई भी राशी क्वे खतम हो रही और नक्षत्र भी खतम हो रहा है लेकिन यहां पर जाके एक सब्सक्न डिग्री पर आप का नक्षत्र और राशी दोन्हों खतम हो गया अब अली रासी जो है वह भी जीरो से शुरू होगी उर नक्षत्र भी व्रशब का मित्वन का वायू करक का जल अब उसके बाद सिंग राशी का क्या था अगनी फिर कन्या का क्या था पृत्वी फिर तुला का क्या था वायू फिर व्रिश्चिक का जल इसी तरह से आप देखेंगे कि जल अब हमारी करक राशी जल तत्व है और सिंग राशी हमारी अगनी तत्व है आपको पता भी होगा जैसे सबको विदित है यह ज़ीज ज्यान है कि जल और अगनी का कोई मेल नहीं है हें जहां अगनी होगी तो आपने देखा ह shaping आग को पानी से बिजाया जाता है और जहां जल होगा वह अगनी नहीं हो सकती और जहां अगनीं हो नहीं हो शकता अब अगनी होगी तो मतलर वहां जलगी आपको जल को उड़ा देगी जला के विलकुल एकदम तो एकदम विरोधावास हो गया तो इसलिए आप देखेंगे कि सड़नली एकदम जलतत्तव को फिर अगनी तत्तव आ गया तो यह इसलिए क्रिटिकल हो जाता है बहुत ज्यादा दोनों का जॉइंट आ गया तो यहां पर यह इ यह दोनों जो है एक दम आपस में बहुत विरोधावास है दोनों में एक जल तत्तव में और अगनी तत्तव में आ गया तो यह गंडव मूल हो गया इसको इसलिए आफ ने सुना भी होगा मूल नक्षत्र जो थे गंडव मूल हम कह रहे थे न बच्चा गंडव में पैदा ह उसके बहुत ही ज्यादा जो है उनकी जीवन में जो है उनकी जीवन में न इना जो इकोल नहीं रहतेरे जैसा आप में 12 भाव सुने हैं कोई भाव का तो बहुत ज्यादा मिल जाता है कोई भाव का बिल्कुल ही अकाल पड़ा होता है जीवन में इस तरह के कुछ बाद में आपको समझ में आएगा कि जीवन में कई सारी समस्यां हो याति हैं कि आपके जीवन में एक चीज तो आती हो गई और एक चीज की बिल्कुल कमी हो गई क्योंकि आपको बता है कि जीवन में जब सब कुछ सामान्य रूप से विद्यमान रहता है तो उस समय जो है सबसे अच्छा जीवन बंद कह सकते हैं वह बात अलग है कि उसके ज्यादा हमारी आजकल इच्छाएं लालच बहुत बढ़ गय जறए है जितनी जिरूरत है उसकी जरूरत तो पूरी यह लेकिन उसका मन ने बहर रहा उसको और चाहिए बहले उसकी जहीजिजें जो है विद्यमान होनी चाहिए यदि कोई चीज जरूरत से ज्यादा हो जायेगी तो भी दिक्कत है और जरूरत से बिल्कुल जितनी जरूरत है उतनी भी नहीं है तो बिल्कुल कमी हो गई तो वह अच्छा नहीं है तो यह मोल नक्षत्रों का बहुत ज्यादा परभाव होता है इसलिए इसका कहते हैं कि पूझा पाट से शांती करनी करवानी चाहिए अभी ज्यादा समय ना लेते हुए मैं अगला बताता हूं आपको शिंग राशी में जो है आपको अब यह शुरू होगई से शुरू हुआ तो वहां से आपका नक्षत्र शुरू ओंगया मघा मघा नक्षत्र जो दस्वा नक्षत्र और सिंग राशी 5 विराशी है उसके बाद यह जीरो ॡिगरी विश्ट्राशी से शुरू हो एक 13 डिगरी 20 मिनट तक इसके जलते हैं मगा के तेरा डिगरी बीस मिनट से लेके 26 दिगरी चालीस मिनट तक जो है पूर फालूनी नक्षत्र चलता है और पूर फालूनी के बात जो है आखरी का जो 26 दिगरी चालिस मिनिट से लेगे 30 डिगरी जो सिंगराशी का है उसमें आयाता है उत्तर फालगुणी अब आपने नाम देखा होगा दोनों का एक का पूरव एक का उत्तर 12 दो फालगूनी नक्षत्र दो होते यह ज्र्वा नक्षत्र होते हैं काफी ज्यादा इन में समानता है इन में काफी डिफ्रेंस कम है अपस में ऐसा है लंग की दिशा में थ्थ facing दिशा में थो थब अ ओत्तर आता है अब उत्तर फालगुनी का जो है पहला चरन जो है सिंघराशी में विद्ध्यमान है उसके बाद दूसरा चरन जो है उत्तर फालगुनी का वह आका क्था है करने Renisfar से लेकर 10 तक जो है उत्तर फालगूनी नक्षत्र आता है उसके बाद उत्तर फालगूनी आएगा आएगा आपका हस्त-नक्षत्र दिगरी कन्याराशी के दस डिगरी से शुरू होकर अपने 20 दिगरी चालिस मिनट तक सब्सक्राइब सब्सक्राइब देखा फिर उसके बाद आपके आखरी के दो चरण फिर बच गए अब जो है वह अगला नक्षतर शुरू होगा जो की है आपका चित्रा चित्रा नक्षतर जो है उसके दो डू चरन जो है करने राशी में आ जाएंगे और यह तनीरी करने राशी से लेकर तीस दिगरी तक पहले दो चरन आ गए उसके बाद जो सेश दो चरन है वहाँ अगली जोगि तुला तो लाराशी में आप देखेंगे कि दो चरन चित्रा गए जीरो डिगरी से लेजिए लेकर 20 डिगरी तक जो है वह आ गया स्वातिनक्षत्र अब आप इसमें जो पहले आपने देखा था कि मघा आपका मित्वन राशी और व्रशब राशी व्रशब राशी और मित्वन राशी के बीच में आप देख रहे थे कि दो चरन मृक्षिरा नक्षट्र के दो चरन लिखा हुआ है पांच नमबर पर और आप अब देखेंगे कि ऐसी चित्रा नक्ष्ट्र में भी इधर से कन्याराशी में दो आगए और कि उसमें आ गए आपके तुला में तो आप देखें कि चित्रा का भी यह दसanya दो इधर दो imm कननध दो आपके को डुद्धला में ठीक है अब आप देखेंगे हि और इसमें यह भी देखंगे कि दोनों में दोनों के राशियों के मद्धे में जो है आदा इधर आदा उधर दोनों आप देखेंगे इधर चला गया और आप एक चीज और देखेंगे चित्रा नक्ष्यत्र वड़ी इंपॉर्टेंट है आपको टोटल 27 नक्षत्र दिखेंगे तो यह चौदव नंबर का नक्षत्र है बिल्कुल सेंटर गा इसके जो है आजयेнок दो को लिए स्वाटी आहें ड मैको च्ठा और सशी चीज चित्र नक्षत्र गया का अपका आएगा विशा खात्र सवाथी में पहले स्वाति के बाद आगया आखरी के तीन चरण आगया आपके तुला के विशाख्या जो है उसके तीन चरण इसमें आगया और फिर उसके बाद शुरू हो गई आपकी व्रिष्चिक राशी का जो है पहला चरण जो है जीरो डिग्री से लेके तीन डिग्री बीस मिनिट से लेके आपको मिलेगा चारीस मिनिट तक आपने यह भी देखा होगा कि यह तीन डिग्री की एक डिग्री थी तो वहां पर चंदर्मा नीच का हो रहा था वरिष्चिक में तो यह इसका मतलब ही होगा कि यह विशाखा नक्षत्र के आकरी चरण में बिल्कुल जो है बिल्कुल चंदर्मा नीच हो जाता है अब इसके जो है वरिष्चिक ग्राशी का जो है आपका आगया जेश्ठा नक्षत्र अब इसके बाद देखेंगे फिर से वह स्थित्री जो पहले समझाई थी आपको इविश्चिक राशी का तत्तव कौन सा यह जल्टतव और इसके अगली राशी कौन सी है धनु राशी उसका तथव कौन से है अगनी तथव और अगर आप देखेंगे फिर से 9 नक्षटर पूरे हो गए आपका जेश्ठा नक्षत्र इसके बाद आता है मूल नक्षत्र, आपने गंड मूल, अब जो गंड मूल का नक्षत्र है, यह मूल नक्षत्र से ही मूल आया है, इसका, मूल का मतलब आप वैसे भी समझते हों कि जड़ें, बेस, कहां से शुरुवात हुई, तो वो इसी मूल नक्षत्र के सभाव से परभावित होते हुए, देखा गया कि ऐसे ही और भी नक्षत्र है, ऐसे ही और भी जगा बन रहा है, ऐसी बाउंडरी कंडिशन, इस तरह की जो सीमा कहीं और भी बन रही है, तीन जगा बन रही है, तो इसी वजए से इनको सबको मूल नक्षत्र, ग जीवन में कोई चीज बहुत अधीक हो गई कोई चीज की बिल्कुल कमी हो गई यह नक्षत्रों का प्रभाव आता है इसलिए इनका पूजा पार्ट के लिए शास्त्रों में कुछ बताया गया है वह बाद में हम आपको बताएंगे अभी अम नक्षत्रों के बारे में बता जेते हैं इसके बाद जो धनू राशी जो है इसका पहला नक्षत्र जो है आगया जीरो डिगरी अगरी बीस मिनिट तक मगा नक्षत्र मूल नक्षत्र आ गया पूर्व नक्षत्र आपने वह देखा पूर्व पूर्व आ गया अब इसके पूर्व के बाद कौन सा गया उत्तराशाड उत्तराशाड वह चपीश डिगरी चालीस मिनिट से लेके धनू राशी के तीज डिगरी तक उसका पहला चरन आ गया अब उसके बचे तीन चरन वह अगली राशी में मकराशी में अब जीरो डिगरी मकराशी के जीरो डिगरी से लेके 10 डिगरी तक जो है नक्षत्र आता है उत्राशाड उत्राशाड के बाद आएगा नक्षत्र आपका श्रवन अब श्रवन नक्षत्र जो है 10 डिगरी भाद तो बाद में तो बाद में क्या आते हैं धन से जोड़ाया वैसे इसका शास्त देarnошaty रिखात दूसरी जाशी वाइजु तत्र में कुम्ब राशी में चला गया अगला कुम्ब राशी में चले गए अब धनिश्टा के बाद आपका आ गया जो है कुम्ब राशी से लेके आपका बीश डिग्री तक जो है चलता है के बाद आता है आपका पूर्व नक्षत्र आगे पूर्व आगे अब पूर्व आएगा तो उत्तरा भी आएगा अब पूर्व बाद्रपद जो है अब पूर्व आएगा अब पूर्व आया तो उत्तरा भी आएगा अब चोला डिगरी 40 मिन तक मीन राशी का जो है उत्तर भाद्र पर नक्षत्र आ आगया और उसके बाद मीन राशी जो जलतत्व है जलतव्त τब के बाद आपको बदाए कि मेन राशी के बाद कौनसी राशी चाहिए वो फिर अगनी इसका मतलब ऐलाके दोनों नक्क्शटर उह ख्रau नहीं बताए गए हैं जितने खराब कि आपको दूसरे अशलेशा और मघा और जेश्ठा और मूल यह जितने खराब बताए गए इसमें किसी को कोई डाउट है यह आपने इसके नीचे ना वह प्लैनेट भी लेखे हुए है यह प्लैनेट का उसके नक्षत्र के साथ क्या रिलेशन है मैंने पहले बताया था कि हमारे जो चंद्रमा से एक दशा का सिस्टम होता है दशा देखी जाती है चंद्रमा जिस की अशनी नक्षत्र में भाता है तो उसकी जननक के समय worrying है लगी कर्णिधे के सिस्टम लगी होगी विद्धा चली है के वाद उसकी दशा आ गई है शुकर की शुकर के बाद जो है सूरे की सूरे के बाद चंदरमा की इस तरह से करम चलता है और प्रफीर क्यों हो रहे हैं मैं वह प्लैनेट बार बार नो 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 का सब्सक्राइब नो नो ग्रेह नो ग्रेह हैं हरे ग्रेह का एक नक्षत्र की दशा के लिए देखने के लिए दिया गया इसलिए वो जो नो के नो ग्रेह जो है दशा इसी भी ग्रेह की दशा हो सकती जिस ग्रेह में चंद्रम है उसी क्रम से ही वो चलते रहते है तो अभी अगर देखें तो ग् वाल्वि दशा लोत है तो छंदर्मा की दशोगी होगी PHILIJinking के लिए भर लोग की और उस दीड़ी की बिलो आप ललो कि YouTube बच्चा उस समय पैदा हुआ बिल्कुल दस दिग्री एक सेकंड पर तो उसकी चंद्रमा की दशा जो है दस साल चलती है तो दस साल तक उसकी चंद्रमा की दशा मिलेगी उसके बाद चंद्रमा की दशा के बाद उसकी आजेगी मंगल की दशा मंगल की दशा साथ साल चलती है साथ साल से लेगे सतरा साल तक उसकी मंगल की चलेगी मंगल के बाद उसकी आजेगी राहू की दशा राहू की दशा राहू की दशा अठारा साल चलती है इस तरह से दशाएं चलती दशाएं चलती है अठारा चलेगा तो सतरा प्लस सतारा पैंतिस तक राहू चलेगा राहू क साल तक उसकी शनी की चलेगी शनी के बाद जो है उसकी केतु की दशाएगी बुद की 17 तक उसकी के बुद्ध की चली है, 87 प्लस 7 साल केतु की चलती है, 87 प्लस 7, 94 साल 94 तक उसकी जो है, केतु की दशा चलेगी, केतु के बाद आ रहता है, शुक्र, शुक्र की दशा आएगी, शुक्र की बीस,